एक हवा का धोका मेरे गालों को गुदगुदाता है फूलों की खुश्बो दिल को लोभाती है और उसके बाद फिर ध्यान से सुनो दूर से आती है चिडिया की आवाज तुमने ठीक कहा, मैं भी सुन सकता हूँ और हरे हरे बगीचों में तेर सारे फूल अच्छा लग रहा है क्या तुम लोगों को ऐसा नहीं लगता कि हम कारुई जावा में हैं एसी की हवा में तो कोई खास बात नहीं कुदरती ठंड़की तो बात ही कुछ और है हाँ ऐसा लगता है जैसे हम असली खेत में है हवा में बसंद की मेठी से खुश्बू थी अब क्योंकि हमारा आंगन बहुत बड़ा है इसलिए हमारे पास हर मौसम के फूल पौदे मौदे मौदे हैं तुम लोग हर मौसम का मज़ा यहां पर ले सकते हो यह कितनी अच्छी बात है हाँ दूसरों के आंगन की तरह नहीं उस छोटे से आंगन में तो एक भी मौसम का मज़ा उठाना नामुम्किन है पर मेरे आंगन में तो सारे मौसम के मज़े लिए जा सकते हैं स्यादा बूर रहा है हे तुम वहाँ पर खड़े मत रहो तुम हवा के जोके को ब्लॉक कर रहे हो हाँ यहाँ पर हम लोगों को भी तो हवा चाहिए नोबिता तुमने बिल्कुल सही कहा हवा में थंड़क कम हो रही है कितनी बुरी बात है ना सुनियो ओफो काल यहां से कोई एक चला जाता हाँ और अगर यहां से कोई जाएगा तो अच्छा ठीक है मैं चला जाता हूँ मैं यहां से जा रहा हूँ अब तुम रोकोगे तो भी नहीं रुकूंगा समझे वैसे मुझे भी अब चलना चाहिए अरे नहीं शिजुका तुम रुक सकती हो मुझे माफ करना सुनियो मुझे प्यानो ग्लासिस में जाना है यह लोग मेरे साथ हमेशा ऐसा करते है मुझे उन दोने पर बहुत गुसा रहा है पर ताजी हवा का सच मुछ बहुत मजाया फूलों की खुश्बू भी फार पढ़िया थी मैं घर आ गया मुझे रकीम है कि मेरे कमरे में ताजी हवा की खुश्बू जरूर आएगी आओ नो बिता क्या बात है तुम कुछ परिशान हो इस कमरे में घुटन महसूस होती है तुम कमरे के खिड़की क्यों नहीं खोल देते खिड़की खोलो और ठंडी हवा को तुमें गुदगुदाते हुए मैसूस करो बाहर कितना शोर शराबा हो रहा है मैं जानता हूँ तभी तो मैंने खिड़की बंद की थी यह तो फूलों वाली ताजी हवा के आसारी नहीं नजर आते क्या ताजी हवा पता है आज फिर सुनियो अपनी दोस जमा रहा था तुम जानते हो ना उसके घर में एक बड़ा गार्डन है वह ऐसा लगता है जैसे हम पहाडों में हो जहां ठंडी हवा चलती है क्या ताजी और ठंडी हवा और अगर तुम ध्यान से सुनो तो तुमें चेडियों का चेह चाहाना भी सुनाई देगा चेडियों का चेह चाहाना और ताजी ठंडी हवा मैं ऐसे सुन्दर फूलो वाला गार्डन जरूर देखना चाहूँगा तुम भी ऐसा गार्डन देखना चाहोगी ना तो प्लीज कुछ करो, प्लीज कुछ करो ना ठीक है, मैं इस बारे में कुछ करता हूँ क्या, सर्च में? अब ये सब मेरी जिम्मेदारी है Everywhere Fun इससे तुम ठंडी खुश्बुदार हवा यहां ला सकते हो? सिर्फ इतना ही नहीं, बलकि मैं हर तरे की हवा यहां ला सकता हूँ जैसे की जंगलों की हवा की महेक, वगेरा वगेरा और हाँ, ये सब इस माइक्रोफोन में बोल कर मुम्किन हो जाता है वाओ, ये तो बढ़िया है और सुनो लोबिता, तुम इसे लहरा कर हवा का रुख और फोर्स कंट्रोल कर सकते हो वाओ, मसा रहा है अब तो चीडियों को चेहे चाना भी अच्छी तरह सुनाई दे रहा है मैं और तरह की हवाई भी बना सकता हूँ मिसाल की तोर पर ये साउट पोल से एक लिजर्ड है कहो, कैसा लगा? एक ट्राफिकल ब्रीज, चल्दी, एक ट्राफिकल ब्रीज, मुझे फोटन लग रही है चल्दी कर्मी है, मुझे तरॉपिकल पूर्ट की खुश्बू आ रही है ये मौसम हवाई या ताहीटी में होता है मतलग तुम किसी बीतराकी हवा बना सकते हो हाँ, बिल्कुल, किसी बीतराकी क्या मैं इसे ले सकता हूँ? अले, बिल्कुल नहीं तुम फिर शुरू हो गए मैं जानता हूँ, तुम फिर एक मुसीबत खड़ी कर दोगे बिल्कुल भी नहीं मैं ऐसा हमेशा तो नहीं करता मैंने सही कहा आना डोरी मौन क्या तुमें मुझे पर भरोसा नहीं है मुझे तुम पर भरोसा है पर नोबिता, तुम चिंदा मत करो मैं बस अलग-अलग तरह की हवाइं बनाना चाहता हूँ बाइ-बाइ माफ करना बस इतना ही है ओ, ठीक है, कोई बात नहीं सब कुछ बहुत अच्छा बना था सुनियों और आज बहुत मज़ा आया तुम्हें कुछ देखकर मैं भी बहुत खुश हुआ जियान अच्छा, तब तो मुझे यहां रोज आना चाहिए सुनियों क्या तुम्हें कोई तकलीफ है नहीं, नहीं, बिल्कुल नहीं, जरूर आ जाना मैं तुम्हारा इंतिजार करूँगा ओ, अच्छा, अगर तुम इतना जोर दे रहे हो तो मैं जरूर आऊँगा मुझे बहुत ही खुशी होगी यह मिट्समर ट्रॉपिकल भीस है जिससे बहुत ज्यादा गर्मी हो जाती है यह नहीं यह चली कर्मा गरम हवा जियान सुनियो, मुझे बहुत सताया था ना अरे यह क्या है आहिर क्या बात है जियान यह क्या हो रहा है अचाना कितनी गर्मी क्यों लग रही है इतनी गर्मी तो गर्मियों में भी नहीं होती यहाँ तो मैं तप रहा हूँ मैं इस घर में बिलको नहीं रह सकता भागो तुम यहां पर क्या कर रहे हो मैंने इस फैन से बनाया है मिड्समर ट्रॉपिकल ब्रीज ये रहा वो फैन तुमने मुझे बचा लिया नोबिता जियान तुम मेरे गला ही पड़ गया था अब क्यों न इस ब्रीज को बंद कर दें क्यों नोबिता मैं माफी चाहता हूँ ये ब्रीज एक घंटे तक चलती रहेगी क्या कहा एक घंटा ओके बाई ये क्या हुआ क्या कहा थंडी हवा हाँ ये मेरी तरफ से तुमारे लिए एक तोफा है वाओ ये कितने अच्छी बात है खिड़किया बंद होने के बावजूद में हवा को महसूस कर पा रही हूँ शिजू का क्या तुम जानती हो मैं किसी भी तरह की हवा चला सकता हूँ खिड़किया वो तब भाज गया हां ये सब क्या हो रहा है ही क्या ये तुम्हारा है हां शुक्रिया ये मुझ पर उधार रहा चोड़ो कोई बात नहीं शिजू का क्यों न हम थोड़ी देर कुछ खेले तुम्हारा मतलब क्या है ह। आइडिया, इस पर राइड करें क्या इस पर? हाँ, हम इस तरह ऊपर जाएंगे ये मैं नोबिता को लेकर परिशान हूँ वो उस ग्याजट का कोई गलत इस्तिमाल तो नहीं करेगा पर नोबिता हमेशा कोई ना कोई मुसीबत खड़ी पर ही देता है जब भी उसे कोई नया गाजट मिल जाता है तो उसका दिमाग कोई नहीं शरारत करने में लग जाता है वो इस वक भी कोई शरारत ही कर रहा होगा मुझे पूरा यकीन है अरे नहीं, उसे ऐसा नहीं करना चाहिए था रुक जाओ नोबिता, मैं आ रहा हूँ नोबिता, तुम कहा हो तुम कहा हो नोबिता नोबिता थेंच नोबिता, बहुत बजार है नोबिता, ऐसा लग रहा है जैसे हम पीसे तुफान से खेल रहा है हाँ, तुफान से खेलने में मजा रहा है ये, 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 बजा रहाए रुको इतना समझ लो मैंने कोई भी गरत काम नहीं किया डोरी मॉन तुम मुझे दोखा नहीं दे सकते नो बिता, तुम मेरी बात समझ रहे हो वाल तुम बाते मत करो, मैं ऐसा नहीं कर सकता, समझे मुझे से कुछ चुपाने की कोशिश मत करो वाल पातो वो मुझे दे दो, मुझे शिजुका के साथ खेलना है नहीं, वो मुझे दो बिल्कुल नहीं लोबिता भी लोबिता की तरफ से मैं तुम से माफी मांगता हूं अरे डोरेमोन आज लोबिता को खूद रांच पड़ेगी चुप रहो, अपना मुझे बंद रखो देखो, मैंने कुछ नहीं किया चूट मत बोलो, लोबिता बोलो यह क्या हो गया? क्या हो रहा है यहाँ? नगर आ गया ओ डाड आप हे का इंतजार था अच्छा लेकिन यह बताओ तुम बाहर क्या कर रहे हो घर में तूफान आय हुआ है हम कुछ देर के लिए अंदर नहीं जा सकते डाड क्या तूफान? यह सब तुम्हारी वज़े से हुआ है डोरेमॉन तुम अवेशा कोई मुसीबत खड़ी कर देते हो हुआ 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 धुआ हुआ हुआ झाल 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 झाल